कुछ शोज़ ऐसे होते हैं जो सीज़न टू सीज़न अपनी क्वालिटी खोते रहते हैं, वहीं कुछ शोज़ ऐसे होते हैं जो सीज़न टू सीज़न हमें पूरी तरीके से चौंकाते रहते हैं। और ये शो भी कुछ कुछ वैसा ही है जो नेटफ्लिक्स के बड़े से बड़े शो को भी टक्कर देने का दम रखता है, एक्चुअली उन्हें हराने का भी। The Mandalorian की एक एक्शन एडवेंचर फैंटेसी और Star Wars के यूनिवर्स का स्पिन ऑफ शो है, जो कि अब हाजिर अपने सीजन 4 के साथ, जिसमें हमें क्या कुछ देखने मिला जानते हैं इस वीडियो में, जिसकी कहानी सेट है बोबा फेट सीरीज के इवेंट के बाद, जहां दिन जारिन ग्रोगू के साथ निकल पड़ता है मैंडलोर के लिए ताकि वो अपने पाप को धो सके, जो कि उसने हेलमेट उतार कर किया था, जो मैंडलोरियंस के रूल्स के सख्त खिलाफ है। तो क्या वो उसमें कामयाब हो पाता है या नहीं, वो जानने के लिए आपको देखना होगा इस पूरी की पूरी सीरीज को, या फिर I think मुझे कहना चाहिए बहुत कुछ जानने के लिए, क्योंकि शो में आपको बहुत कुछ देखने मिलेगा, या तक कि Star Wars की फिल्मों को सेटअप करना भी, या फिर कह सकते हैं कि Star Wars के यूनिवर्स को जिस तरीके से फिल्मों के जरिए चलाया जाता था उसी को वापस स्टार्ट करना, क्योंकि इस सीजन में गणतंत्र और साम्राज्य को लेकर हमें काफी कुछ जानने मिला। एक तरह से हम दोनों को एक बार फिर से खड़ा होता हुआ देखते हैं, वो भी मैंडलोरियंस के साथ, जिससे मेरा मतलब है मैंडलोरियंस इस बार इस यूनिवर्स का काफी इंपॉर्टेंट पार्ट रहने वाले हैं, जो कि ये सीजन अच्छे से बताता है, क्योंकि इस सीजन में मैंडलोरियंस को लेकर भी हमें काफी कुछ जानने मिला, उनका स्ट्रगल जानने मिला और उनको फिर से हम खड़ा होता हुआ देखते हैं। वहीं कुछ पुराने दोस्त और पुराने कैरेक्टर्स भी देखने मिले। वहीं दिन जारिन और ग्रोगू के बीच जो केमिस्ट्री है हम उसे और इम्प्रूव होता हुआ देखते हैं। बाकी ये सीजन ज्यादा से ज्यादा जिस कैरेक्टर के नाम था वो थी बोकाटान, जिसके कैरेक्टर को लेकर भी काफी कुछ देखने मिला। वहीं उसके कैरेक्टर को इस सीजन में शाइन होने का पूरा मौका दिया गया है, जिसके बाद आपको बोकाटान का कैरेक्टर भी बहुत पसंद आएगा, अगर अभी तक पसंद नहीं था तो। जिसके अलावा कुछ नए कैरेक्टर्स, कुछ पुराने कैरेक्टर्स अगेन आपको पसंद आएंगे। वहीं Star Wars की फिल्मों से भी कुछ कैरेक्टर्स का कैमियो देखने मिलेगा, जिन्हें अगेन आप इंजॉय करोगे। बाकी टेक्निकल डिपार्टमेंट की बात करूँ तो बीजीएम बढ़िया था, एडिटिंग बहुत बढ़िया थी और वीएफएक्स वर्क हमेशा की तरह ही एक नंबर। बाकी अगर मैं बात करूँ वीक पॉइंट की तो वो था शो का प्रिडिक्टेबल होना, क्योंकि शो के कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स और सीक्वेंस कहीं ना कहीं प्रिडिक्टेबल थे, जिन्हें मेरी तरह ही आप भी प्रिडिक्ट कर लोगे। बट अच्छी बात यह है कि वो उसी लेवल का इंपैक्ट देते हैं जो कि उन्हें देना चाहिए। ओवरऑल कहूँ तो ये सीजन भी बहुत ही बढ़िया था, जिसे देखने के बाद आप Star Wars के यूनिवर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो जाओगे, जो कि अब मैं हो चुका हूँ और मुझे देखना है कि आगे जाके क्या कुछ देखने मिलेगा, जिसे ध्यान में रखते हुए मैं इसे दूंगा four and half stars, I mean season 4 को। जिसे अगर आपने देख लिया तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको शो कैसा लगा, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।